ओल्राइट गाईज मेरा नाम है मोहित एक एड़ सेवन के मास्टर एं इस वीडियो में बात करूंगा जीटीए 5 की स्टोरी लाइन के बारे में तो काफी कमेंट्स के बाद फाइनली मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो गीटीए 5 गाईज हम सब ने खेला है लेकिन सब लोग ये गेम स्टोरी के लिए नहीं खेलते कुछ सिर्फ ओनलाइन खेलते हैं और कुछ को सिर्फ मिशन से मतलब है स्टोरी से नहीं लेकिन इस वीडियो में गेम के 5 येर्स रिलीज होने के बाद गेम की स्टोरी को हिंद साथ ना लेट्स बिगिन तो ये स्टोरी स्टार्ट होती है नौर्थ येंग्टन जहां माइकल टाउनली ट्राइवर फिलिप्स एन उनका थर्ड साथी ब्रैड जो कि एक बैंक रॉबरी करते हैं लेकिन ये बैंक रॉबरी स्टार्टिंग से ही गलत दिशा में चली जाती है माइकल को गोली मार देती है और प्लैन ट्रैवर को भी पकड़ने का होता है लेकिन ट्रैवर वहाँ से भाग जाता है माइकल टाउनली की लाश को दफनाया जाता है लेकिन पता लगता है कि माइकल जिंदा है जो कि अपनी डेथ को फेक कर रहा है लेकिन ट्रैवर को यहीं रोबरी फेल करा दे और वो उसे विटनेस प्रोटेक्शन प्लैन के अंदर उसके पिछले सारे क्राइम माफ कर देंगे और उसे एक न्यू लाइफ स्टार्ट करने का मौका देंगे माइकल की एक फैमली है तो वो ये ओफर कर लेता है Typically कर लेता है जो अपने साथी लमार के साथ एक करप्ट कार सेल्समें के यहाँ काम करता है Michael का बेटा Jimmy इसी car seller से heavy interest loan पे एक car ले जाता है Car की loan date आने से पहले ही यहां का owner Frank को इस car को recover करने को बेजता है लेकिन car वापस लाते Michael car के अंदर ही होता है जो Frank को उसके मालिक का showroom तोड़ने के लिए कहता है इसी के साथ Frank out of job है और वो Michael से कुछ काम के लिए उसके घर जाता है और इसी बात्चित के बीच Michael को उसके बेटे का phone आता है जिसे बचाने के लिए Frank Michael की मदद करता है और दोनों friends बनते हैं Michael को अपनी wife Amanda tennis coach के साथ सोती मिलती है और वो Franklin के साथ इस tennis coach का पीछा करते एक mention तक पहुंचते हैं और गुसे में Michael Wentz से इस घर को तोड़ देता है असल में ये घर tennis coach का नहीं बलकि Mexican drug dealer Martin Madrazo की girlfriend का होता है और इसे rebuild करने के लिए और Michael की जान बक्षने के लिए Martin Michael से पैसे मांगता है और Michael के पास इतने पैसे नहीं होते और पैसे कमाने का Michael को सिर्फ एक ही तरीका आता है और वो अपने साथ ही Lester जो की एक crippled hacker है उसे phone करता है और उससे jewelry store लूटने के बारे में discuss करता है Michael, Franklin and other crew members को एकठा कर ये store successfully लूट लेता है और store लूटते वो वहाँ की guard से अपना famous dialogue बोलता है जिसे टीवी पर दिखाया जाता है Michael इस store की money से मदराजो के पैसे वापिस कर देता है लेकिन FIB special agent Dave Naughton जिसने Michael का crime record erase किया वो Michael को warn करता है कि Trevor ये news देख उसे ढूणने आएगा और यहीं होता है Trevor अपने दोस्त का मशूर dialogue टीवी पर देख सोचता है कि शायद Michael जिंदा होगा क्योंकि अब तक Trevor को लगता था कि Michael मर गया है और वो अपने contact से Michael की location का पता लगाता है Trevor Los Santos के बाहर वाले area Blaine County में रहता है और यहां वो math, drugs and guns का business करता है और इस business को successfully run करने के लिए वो अपने सारे competition को वहां से हटा देता है और अगर मा count करूं कि Trevor किनकिन से लड़ाई जोकी मिलेता है तो सबसे पहले वो Lost Motorcycle Club को उड़ा देता है और उसके बाद several Latin American street gangs को और उसके बाद उसके rival math dealer the O'Neill Brothers को NEC बीच वो एक private army Maryweather से भी पंगा ले लेता है और उसी के साथ वो एक Chinese kingpin Wei Chang से भी पंगा ले लेता है लेकिन इन सबसे लड़ने के बाद Trevor Michael से दुबारा मिलता है लेकिन Michael की family से रिष्टे और ज़्यादा खराब हो जाते है और Michael की family उसे छोड़ देती है अब FBI special agent Steve Haynes अपने पैसो की problem को पूरा करने के लिए Michael Trevor Franklin and Lester को यूज कर अपने dirty काम कराता है जिसमें हम rival agency IAA के funds चुरा FIB को देते हैं IAA के दुआरा बनाये जा रहे एक nerve agent जो की IAA government से fund के लिए terrorist को देने वाली थी FIB उसे भी चुराने का plan बनाती है लेकिन इस mission को करने के लिए वो हमसे ही पैसे मांगते हैं और जैसा मैंने पीछे का Michael को पैसा बनाने का सिर्फ एक ही तरीका आता है और इस बार हम Blaine county का bank लूटते हैं और इस money से हम helicopter और कुछ equipments ले IAA की agency से वो nerve agent भी चुरा लेते हैं लेकिन स्टीव हेंस को बचने के लिए अपने आपको गोली मारनी पड़ती है जिसे IAA स्टीव हेंस पर शक करती है हेंस माइकल को डैविन वेस्टन से मिलाता है जो की एक millionaire है और माइकल को खृदने के लिए वो उसके favorite producer Richard Solomon के studio में माइकल को काम दिलाता है माइकल सोलोमन के लिए काम कर assistant movie producer बनता है लेकिन वेस्टन इस movie को बंद कर insurance claim लेना चाहता है और माइकल अब इसे बंद होना नहीं देना चाहता है वेस्टन की secretary movie film के साथ अपने private plane में भागने कोशिश करती है लेकिन माइकल और पुलिस का पीछा करते Molly plane के engine में आब मर जाती है लेकिन माइकल movie को बचा लेता है और अब वेस्टन माइकल से बदला चाहता है मार्टिन मदराजो अपनी secret files को एक plane से चुराने के लिए Trevor और माइकल को कहता है जो की उड़ते plane को नीचे गिरा files recover करते है Trevor files के साथ मार्टिन से इस job के लिए पैसे मांगता है लेकिन मार्टिन के गुसा करने पे Trevor मार्टिन की wife को ही kidnap कर लेता है जिससे माइकल का Los Santos जाना almost ban हो जाता है लेकिन Trevor Merryweather की train से पास हो रहा gold का statue चुराता है जिसे माइकल मार्टिन को देने के लिए कहता है बदले में माइकल Trevor को union depository the big score करने के लिए कहता है जो की इन दोनों का सबसे बड़ा plan था और इसे पूरा करने के लिए Trevor ये statue माइकल को दे देता है जिसे माइकल को Los Santos में दुबारा entry मिलती है Trevor और माइकल के जगडे में Trevor माइकल से पूछता है कि अगर वो जिन्दा है तो उसकी कबर में कौन दफन है माइकल बात को गुमाने की कोशिश करता है कि Trevor नोर्थ येंग्टें जा वहां Brad को दफन देख सब समझ जाता है और वो माइकल पे भरोसा करना बंद कर देता है यहीं Trevor के दुश्मन Chinese Wei Chang माइकल को किड्नाप कर लेते हैं ये समझ कि इससे Trevor उनकी बात मानने लगेगा और वो माइकल को Los Santos ले आते हैं जहां Franklin Lester की help से माइकल को मरने के seconds पहले ही बचा लेता है अब हमें Steve Haynes बताता है कि उसकी agency उसी पर शक कर रही है इसलिए वो FIB के server से उसका सारा data delete करने को कहता है लेकिन माइकल ये opportunity देख हेंस का उससे control हटाने के लिए अपना ही सारा data FIB server से delete करता है और वहां से successfully भाग जाता है अब Franklin का दोस्त Lamar मुश्किल में होने के कारण Frank, Michael and Trevor को phone करता है और Lamar को उसी के दोस्त stretch से बचाता है Michael के पिछले incident के बाद Steve Haynes Michael को मारना चाता है लेकिन Steve Haynes का साथ ही बाकी FIB members को ये सब inform कर देते हैं और वहीं IIA भी Steve Haynes को पकड़ने आ जाती है moreover IIA के साथ Merryweather भी बहाँ पर पहुँच जाती है और इस stand-off के बीच Michael को Anne Mokey पर Trevor बचाता है जो की कहता है कि Michael को सिर्फ वही मारेगा और यहां से बच दोनों Union Depository को लूटने के लिए आगे बढ़ते हैं दोस्त रहकर नहीं सिर्फ partners रहकर और इस last job के बाद सब लोग अपने-पने रस्ते जाएंगे Leicester Union Depository की building को अच्छे से analyze करता है और Michael subtle तरीके से यहां से 4 ton gold move करने वाली vans को hostage बना इस building में entry लेते हैं और खुद workers बन यहां से 22-24 करोड का सोना चुआ लेते हैं और Leicester इस gold को time आने पर पिगला सब को उनका-उनका हिस्सा दे देगा लेकिन end यहां नहीं होता अब Devin Western Franklin को Michael को मारने के लिए कहता है और F.I.B. Franklin को Trevor को मारने के लिए कहती है लेकिन Franklin third option एक suicide mission चूस करता है जहां वो Leicester की मदद लेकर दोनों को बचा लेता है और यहां हमें F.I.B. Maryweather की बहुत सारी waves को मारना पड़ता है और यहां से बचने के बाद तीनों decide करते हैं कि जिंदा रहना है तो उनके सारे दुश्मनों को मारना पड़ेगा इसलिए Franklin Trevor के दुश्मन Chinese Wade Chang को मार देता है और Trevor Michael के दुश्मन Steve Haynes को और Michael Franklin के दुश्मन Arnold Stretch Joseph को और लास्ट में तीनों मिलकर Devin Weston को भी खतम कर देते हैं और यहीं F.I.B. Agent Dave Naughton तीनों की help करेगा उनके crime records देट करने के लिए और यहीं से तीनों दोस्त की तरह अपनी अपनी मन्जिल पर निकलते हैं और यहीं इस game का end होता है तो गाइस यही थी पूरी story GTA 5 की और अगर वीडियो पसंद आया तो गाइस प्लीज लाइक बटन पर क्लिक कीजेगा और अगर बहुत पसंद आया तो सब्सक्राइब बटन पर और यहीं गाइस इस वीडियो के बाद बाकी सारी वीडियो मैं हमेशा regular schedule से अपलोड करूँगा और तब तक के लिए मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो पर तिल देंग See ya